हेलो गाइज वेलकम टू माय चैनल आज मैं आपको दिखाऊंगा मेरा रांच का टूर जी हाँ दोस्तों ये एफ एस ट्वेंटी गेम है उसमें ये मेरा रांच है यहां पर मैं दिखाऊंगा कि मेरे रांच में क्या क्या चीज़े हैं पहले तो यह आप देख सकते हैं जैसे कि मेरे पास काउंस है तो यह काउं यह मेरे रांच में ही काउं का फार्म है आगे चलिए मैं आपको दिखाता हाँ जी दोस्तों और ये भी बता दू मेरा रेंच का वेल्यू है टैन मिलियन डॉलर्स यानि की खेत वेट सब मिला के यह आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं ग्रेंड स्टोर करता हूँ यह वेइकल्स को इंक्लूड करके टैन मिलियन डॉलर्स है यहाँ पे यह प्रफिय देख रहे थे उसके आगे यह भी एक बड़ा खेत है और यह जो अभी आएगा आप यह देख रहे हैं यह ग्रास का जिस में से मैं ग्रास उगा कर अपने काउज को और शीप्स को खिलाता हूं और यह फार्म है जी यह भी मेरा ही है इसमें मैं क्रॉप्स ग्रो कर जाता हूं यह भी बहुत मेंगा है 3-4 लाग डोलर का है और यह भी एक दो लाग डोलर का आप सामने देख रहे हैं जिसमें अभी कुछ नहीं उगा हुआ हुआ है वह मेरा 2 लाग का है फार्म और अभी आगे भी एक में जहां पे सोयावीन अभी उग रहे हैं वह भी मेरा है वो भी अराउंड चार-पांच लाग का है डोलर का तो बहुत पैसा बहुत है यार अपने पास चलो जी अभी आपको दिखाते हैं हमारा होस का पेड़क जहां पे हम खोड़े रखते हैं मैंने दो खोड़े रखे हुए है बाद मैं आपको ले चलूँगा मैं अपने शीप्स के फार्म पे वो भी आपको दिखाऊंगा यह मैंने अंदर का केमरा कर लिया है यह आगया अपना होस का पेड़क यहां पे मैंने दो खोड़े रखे हुए हैं यहां पे भी पानी वगेरा सब फूल एकदम है जी हां दोस्तों यह आप देख सकते हैं मेरे होस का पेड़क है और सामने देख रहे हैं वाटरोली होस को लाने ले जाने के लिए है यह मेरे दो होस है एक यहां पे अभी खाना खा रहा था और यह दूसरा होस है वो भी खाना ही खा रहा है तो चलते हैं अभी मैं ले चलता हूँ आपके शिप्स के फार्म पे ये दोनों होर्स की वेल्यू है एक लाग डोलर मिला दोनों की मिला के यानि की एक की पचास अजार डोलर है चलिए अभी मैं आपको ले चलता हूँ मेरे शिप्स के फार्म पे वहाँ पे भी मेंने काफी सारे शीप सर्खे हुए हैं, यहाँ पे अभी हम सोट कट से जाएंगे, और यह आप जो देख रहे हैं, सामने यह रेड रेड, वहाँ पे मैं ग्रीन बेचता हूं और पेशा कमाता हूं, काउस से हमें कोई इंकम नहीं होती, काउस से सिर्फ हमें ए कि यह वूल है यह ट्रोली पूरी वूल की भरी हुई है आप देख सकते हैं और यहां पे भी यह वूल जमा हो रहा है और सभी पेड़क पे और शिप्स के फार्म पे यह पानी की टंकी दी जाती है उसमें से मैं पानी बरके इनको पिलाता हूं और काउं के फार्म पे भी है यह पानी की टंकी यह देख सकते हैं आप सिप्स और जी हां मैं बता दूँ आपको की होर्स से कोई हमारी इंकम नहीं होती है होर्स को सिर्फ ट्रेन करके बेचा जाता है जितने आप उसे ट्रेनिंग दोगे उतना है वो जादा आपको पेसा कमा के देगा इसलिए होर्स कोई दूसरे यानि की प्रोडक्शन की इंकम नहीं देता है और होर्स का स्टेबल भी क्लीन रखना पड़ता है मैं आपको दिखाता हूं यह देख लीजिए यह सभी की प्र लखना पड़ता है ताकि वह ब्रीडिंग कर सके यानि कि अभी हमें भी फाइदा हो जाए चलिए अभी वापस चलते हैं हमारे रैंच पे यानि कि हमारे फार्म पे तो यह आ गया हो में अपने फार्म पे यह यहां का सर्विस स्टेशन है इधर आप देख सकते कोई भी नय वहिकल आता है और इधर से हम फ्यूल भी डलवा सकते हैं और कारवाश भी होते हैं वह अगले वीडियो में दिखाऊंगा थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग यहां तक नेकने के लिए आपका खुब-खुब आभार और यहां पर यहां पर देखिए यह मेरी काउंस है जो कि मैंने पहले ही आपको दिखा दी थी और यह इनके फीड्स के लिए है अभी मैं यह नेक्स वीडियो में कवर करूंगा तब तक के लिए थेंक्यू सौ मच फॉर वाचिंग सब्स्राइब करो लाइक करो शेयर करो और मोर अपडेट्स के लिए बेल नोटिफिकेशन को ओन कर करूंगा थेंक्यू